नमस्कार, मैं विनोद टमाटर की फसल उत्पादन की जानकारी में आप सभी का स्वागत करता हूं। टमाटर में सामान्य एवं संकर प्रजातियां पाई जाती हैं। सामान्य प्रजातियां जैसे कि हिसार अरुण, पंजाब छुआरा, अर्का विकास, काशी अमृत, पंत टमाटर तीन, कल्याणपुर टाइप तीन, आज़ाद टी फाइव एवं आज़ाद टी सिक्स आदि हैं। टमाटर की संकर प्रजातियों में दो प्रकार की प्रजातियां पाई जाती हैं, सीमित बढ़वार वाली तथा असीमित बढ़वार वाली। सीमित बढ़वार वाली जैसे कि रश्मि, रूपाली, अजंता, मंगला, अविनाश बाईस एवं पूसा हाइब्रिड दो हैं। असीमित बढ़वार वाली जैसे कि नवीन, सोनाली, मोहिनी, रत्ना आदि हैं। टमाटर की फसल में खेत की तैयारी जीवांश युक्त बलुई दोमट एवं दोमट भूमि में टमाटर की खेती सफलतापूर्वक की जा सकती है। भूमि में जल निकास का उचित प्रबंध होना अति आवश्यक है। टमाटर की खेती छः से सात पीएच मान वाली भूमि में सफलतापूर्वक की जाती है। खेत की पहली जुताई मिट्टी पलटने वाले हल से करके तीन से चार जुताई कल्टीवेटर या देसी हल से करने के बाद पाटा लगाकर समतल करते हुए अच्छी तरह भुरभुरा बना लेना चाहिए। टमाटर की फसल में बीज की मात्रा एवं रोपाई सामान्य प्रजातियों में 450 से 500 ग्राम बीज तथा संकर प्रजातियों में 300 से 350 ग्राम बीज प्रति हेक्टेयर लगता है। बीज का शोधन 2 ग्राम कैप्टान या थीरम से प्रति किलोग्राम बीज की दर से उपचारित करके बुआई करनी चाहिए। स्वस्थ पौध तैयार करने के लिए क्यारी ज़मीन की सतह से 15 से 20 सेंटीमीटर ऊंची उठी हुई तथा 1 मीटर चौड़ी एवं आवश्यकता अनुसार 5 से 10 मीटर लंबी बनानी चाहिए। बीज को क्यारियों में डेढ़ से 2 सेंटीमीटर की गहराई पर बुआई करके सड़ी गोबर की खाद से पतली तह लगाकर बीज को ढक देना चाहिए। जब पौधे 5 से 6 पत्ती वाले या 15 से 20 सेंटीमीटर ऊंचे हो जावें तो पौध की रोपाई क्यारियों में करनी चाहिए। सामान्य सीमित बढ़वार वाली प्रजातियों की लाइन से लाइन की दूरी 60 सेंटीमीटर तथा पौधे से पौधे की दूरी 45 सेंटीमीटर रखते हैं, जबकि बढ़वार वाली प्रजातियों में लाइन से लाइन की दूरी 75 सेंटीमीटर तथा पौधे से पौधे की दूरी 45 सेंटीमीटर रखते हैं। बरसात की फसल में ऊंचे थालों या मेड़ों पर रोपाई करनी चाहिए।
पौध रोपाई सायंकाल तीन बजे के बाद करनी चाहिए। टमाटर की फसल में खाद एवं उर्वरकों का प्रयोग खेत की अंतिम जुताई में 250 से 300 कुंतल सड़ी गोबर की खाद प्रति हेक्टेयर की दर से अच्छी तरह मिला देना चाहिए। इसके अतिरिक्त रोपण के समय 150 किलोग्राम नत्रजन, 60 किलोग्राम फास्फोरस तथा 60 किलोग्राम पोटास तत्व के रूप में प्रति हेक्टेयर की दर से देना चाहिए। नत्रजन की आधी मात्रा, फास्फोरस एवं पोटास की पूरी मात्रा खेत तैयारी के समय देनी चाहिए तथा नत्रजन की आधी मात्रा टॉप ड्रेसिंग के रूप में देनी चाहिए। टमाटर की फसल में फल फटने की समस्या होती है। इसके नियंत्रण के लिए बोरेक्स 800 ग्राम 550 लीटर पानी में घोलकर प्रति हेक्टेयर की दर से छिड़काव करना चाहिए। बोरेक्स का दूसरा छिड़काव 15 दिन के अंतराल पर करें। सिंचाई टमाटर की फसल में पौध की रोपाई के बाद पहली सिंचाई हल्की करनी चाहिए और बाद में आवश्यकता अनुसार 20 से 25 दिन के अंतराल पर करते रहना चाहिए। सर्दियों में टमाटर के फल पकते समय सिंचाई कम कर दी जाती है, क्योंकि पानी की अधिक मात्रा से फल पकने में देरी होती है और फल हरे रहते हैं। खरपतवार नियंत्रण टमाटर की अच्छी उपज प्राप्त करने के लिए समय-समय पर निराई गुड़ाई करके खरपतवारों से खेत को साफ रखना चाहिए। पहली निराई गुड़ाई रोपाई के 20 से 25 दिन बाद तथा दूसरी 40 से 45 दिन बाद करनी चाहिए। साथ ही रसायन से खरपतवार नियंत्रण हेतु पेंडेमिथिलीन की 3.3 लीटर मात्रा को 1000 लीटर पानी में घोलकर रोपाई के एक दो दिन के बाद छिड़काव करना चाहिए। निराई गुड़ाई के बाद पौधों पर मिट्टी चढ़ाना चाहिए। टमाटर की फसल में लगने वाले कुछ प्रमुख रोग हैं। टमाटर की फसल में आर्द्र गलन, अगेती झुलसा तथा पत्ती मोड़ विषाणु लगते हैं। आर्द्र गलन यह नर्सरी में लगने वाली प्रमुख बीमारी है जो पीथियम फाइटोपथोरा नामक फफूंदी के कारण होती है। इसके नियंत्रण के लिए नर्सरी में कैप्टान दवा की दो ग्राम मात्रा को प्रति लीटर पानी में घोलकर छिड़काव करना चाहिए। अगेती झुलसा यह रोग अल्टरनेरिया सोलेनी नामक फफूंद के द्वारा टमाटर की फसल में लगता है। रोग के लक्षण पुरानी पत्तियों पर काले रंग के धब्बे के रूप में प्रकट होते हैं तथा इस रोग से प्रभावित पौधे की पत्तियां पीली पड़कर सूख कर गिर जाती हैं। अगेती झुलसा की रोकथाम हेतु दो ग्राम इंडोफिल एम पैंतालीस या तीन ग्राम कॉपर ऑक्सीक्लोराइड को प्रति लीटर पानी में घोलकर छिड़काव करना चाहिए।
पत्ती मोड़ विषाणु रोग। टमाटर का पत्ती मोड़ विषाणु रोग यह टमाटर की फसल की प्रमुख बीमारी है जो सफ़ेद मक्खी के द्वारा फैलती है। रोगग्रस्त पौधों की पत्तियां सिकुड़कर मुड़ जाती हैं। इस रोग की रोकथाम के लिए दो मिलीलीटर मोनोक्रोटोफास को प्रति लीटर पानी में घोलकर पंद्रह दिन के अंतराल पर छिड़काव करना चाहिए। टमाटर की फसल में लगने वाले कुछ प्रमुख कीट तथा उनका नियंत्रण। टमाटर में कटुआ कीट, तना एवं फल छेदक कीट लगते हैं। कटुआ कीट की गिडार रात में निकलकर पौधों को ज़मीन की सतह से काट कर गिरा देती है। इसकी रोकथाम के लिए क्यूनालफास 25 ईसी की एक दशमलव पाँच से दो लीटर मात्रा या साइपरमेथ्रिन की 750 मिलीलीटर मात्रा को 700 से 800 लीटर पानी में घोलकर छिड़काव करें। टमाटर की फसल में तना एवं फल छेदक कीट लगते हैं। तना एवं फल छेदक कीट की रोकथाम हेतु नीम की गिरी 40 ग्राम मात्रा को पीसकर प्रति लीटर पानी में घोलकर 10 दिन के अंतराल पर छिड़काव करना चाहिए तथा डेसिस 28 ईसी की एक मिलीलीटर मात्रा प्रति लीटर पानी में घोलकर या कार्बोसल्फान 25 ईसी की दो मिलीलीटर मात्रा प्रति लीटर पानी में घोलकर 15 दिन के अंतराल पर छिड़काव करना चाहिए। तुड़ाई एवं उपज। टमाटर के फलों की तुड़ाई पकने पर जब लाल रंग के हो जावें तभी करनी चाहिए। टमाटर की फसल से प्रजातियों के आधार पर उपज प्राप्त होती है। टमाटर में सामान्य प्रजातियों से 400 से 450 कुंतल तथा संकर प्रजातियों से 600 से 700 कुंतल उपज प्रति हेक्टेयर प्राप्त होती है। धन्यवाद।